हेलो एबरिबन नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है आलोग बाचपई और आप लोग जुड़ चुके हैं इस समय इंडिया के नमबर वान स्टेडी चाल वाइफाइ स्टेडी पर तो आप सारे लोगों से मैं कहना चाहूँगा अगर अभी तक आप लोग नहीं जुड़े हुए है तो आप लोगों के लिए लेकर क्या रहा हूँ प्लस कोर्स अनेकैडमी प्लस पर और वो आपका जो प्लस कोर्स है हिंदी का है पर यह आपका 7 आप जुलाई से साम को यानिकी 7 पीम पर स्टार्ट होगा तो पहला क्लास रहेगा 7 जुलाई 7 पीम तो आप सारे लोग इसमें इंडूल्मेंट जरूर कर लीजेगा जिन विद्धार्थियों को UPSI, विहार SI या राजस्थान पुलिस सर्विस कमिशन का SI, RPSC SI, इस तरीके के यह सारे एक्जाम्स देने हैं तो वो सबी लोग इस हिंदी के कोर्स में पार्टिसिपेट जरूर करेंगे और अनकेडमिक कॉमबैट में विद्धार्थियों ने अगर अभी तक पार्टिसिपेट नहीं किया है तो एक स्प प्राइज है वह है आपका एपल का ही एयर पॉड है और फटर्ट प्राइज है आपका इस्पीकर है यह बर इसमें इन्रॉल्मेंट करना मत भूलिए कि उन्रॉल्मेंट जवाब करेंगे तभी आप लोग यहां पर बच्चे इसमें पार्टिसिपेट कर आएं तो आज की ज करके और अभी हाल इमें बिहार दरोगा में अंतिम रूप से उनका चेहन हुआ है तो ऐसी सक्सियत हैं वह हैं पूजा कुमारी के पूजा कुमारी जी हमसे लगातार लेडर सालों से लगातार जुरती चलिया रही है और उन्होंने पकाइदा पूरे के पूरे अनकेड़मी के सारे के सारे कोर्सेस को भी फालो किया वाइफाई स्टडी पर भी क्लासेज उन्होंने की और आज वो अंतिम रूप से चैनित हुई है कि कौन कहता है कि आस्मान में सुराक नहीं हो सकता एक पत्थर तो तबियत से उचालो जा तो ठीक यही हम लोग कह सकते हैं कि एक मेहन सबी आनकती से उन्होंने अपनी सफलता को इसफनलता का अँस्वाद्ट चखा है तो यह पने पर असा मिस्फिश विद्यारती तो आईए हम लोग जानते हैं इनी की जुबानी तो चलिए मिलते हैं लोग किसे पूजा कुमारी से हलो दोस्तों मेरा नाम पूजा कुमारी मैं आउरंगाबद दिहार की रहने वाली हूँ मेरा अंतिम रूप से 2446 बिहार दरोगा में चैनित हुआ हैं मैं सबसे पहले सफलता कसरे अपने पापा, ममी, भाई, बेहन और दोस्तों को देना चाहूंगी मैं बहुत असफलताओं का सामना की, फिर भी कभी हार नहीं मानी, पूरी लगन और मिहनन से पढ़ाई की, मैं सेल्फ अश्टर्डी की और ओनलाइन अनेकेर्णी वाईफ मैं अश्टर्डी चैनल से पढ़ाई की इस सफलता का मुख्यसरे आलोग सर को देना चाहती हूं, जिनके मार्ग दर्शंश मुझे मिली, उनका डेली का प्रैक्टिक सेट नोर्स से पढ़कर मैंने इस सफलता प्राप्त की मैं उन सभी अभियात्यों को यह काना चाहती हूं, कभी अस सफलताओं में खार नहीं मानना चाहिए, पूरी मेहनत करे और लगन से पढ़ाई करे, मेहनत करने वालों की सफलता जरूर मिलती है